लिस्टिंग के प्राइस के पास आ गया है, यानी कि इसकी लिस्टिंग आपको पता ही है सर छिहत्तर रुपये करीब की हुई थी और वहाँ पर अब शेयर सतहत्तर रुपये कुछ पैसे में आपको मिल रहा है। बड़ा दुविधा का समय हमारे पिक्चर क्लियर होगी कि जो एफ आईज भाग रहे हैं ये भी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, जो यहाँ के निवेशक हैं ये भी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, और जो डर के मारे एग्जिट कर रहे हैं, जिन्होंने ऊपर लिया था, जो लॉस बुक कर रहे हैं वो अपना लॉस बुक कर रहे रुपये नब्बे पैसे करीब का है।
सारी पिक्चर
तो वो गिरावट देख ली, क्योंकि कुछ लोगों ने फिर इसे इक्कीस बाईस में भी लिया है, मुझे लग रहा है। फिर भाई किसी भी शेयर जो आपकी ज़रूरत है किसी भी चीज़ की, वो पैसा बाजार में नहीं लगाना है।
का कुछ नहीं लगाना है।
हम बढ़ने की वजह से पैसा लगा रहे हैं, पर दूसरा पहलू घटने का भी बाजार के अंदर होता है।
गोवा
गोवा जा रहे हैं घूमने, घर तो आएंगे अपने। आप कहीं भी टूर में जा रहे हैं, घर तो आओगे अपने, फिर दोबारा ही घूमने जाओगे।
ध्यान
रखना सर, ये जो गिरावट हो रही है इसके अंदर एक चीज़ तो कॉमन है, वो कॉमन चीज़ हम सब भूलते जा रहे हैं कि शेयर प्राइस काफ़ी ऊपर थे। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है Sarthak Bazar Se. आज बात करेंगे सर Ola electric की, क्योंकि काफ़ी लोग कह रहे हैं सर इसके ऊपर वीडियो बनाओ, क्योंकि अब इसका शेयर प्राइस अपनी लिस्टिंग के प्राइस के पास आ गया है। यानी कि इसकी लिस्टिंग आपको पता ही है सर छिहत्तर रुपये करीब की हुई थी और वहाँ पर अब शेयर सतहत्तर रुपये कुछ पैसे में आपको मिल रहा है। बड़ा दुविधा का समय हमारे साथ गुजर रहा है क्योंकि काफ़ी शेयर गिर रहे हैं। दूसरी बात करेंगे Petronet LNG की, जो एक प्राकृतिक गैस के ऊपर वर्क करती है, तरलती प्राकृतिक गैस के ऊपर वर्क करती है। इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट आ गया है, इसके बारे में भी बातचीत करेंगे। और एक शेयर है जेपी पावर, काफ़ी लोग कह रहे हैं सर चौबीस रुपये के हाई दिखाने के बाद ये शेयर अब अट्ठारह रुपये से भी नीचे मिल रहा है, क्या इस शेयर के अंदर हमारी रणनीति होनी चाहिए? देखो सर, शेयर के ऊपर रणनीति क्या होनी चाहिए ये तो आपकी अपनी दिशा है, क्योंकि काफ़ी लोगों ने कल जेपी पावर के ऊपर काफ़ी सवाल भी किए हैं कि इसका रिजल्ट तो अच्छा लग रहा है या रिजल्ट बेकार लग रहा है। वो रणनीतियाँ तो हमें समझकर ही पता लगेगी, हम इस सब इसका एनालाइज करेंगे। सबसे पहले आपकी चीज़ें उस दिशा में होनी चाहिए कि जिस भी दिशा का हम ध्यान लगा रहे हैं, यानी कि हम उसकी तरफ देख रहे हैं, उसके साथ साथ वाली कौन-कौन सी कंपनी बुलंदियों पर है, कौन-कौन सी कंपनी नीचे है, क्या उस चीज़ की विधि जो है आगे फ्यूचर में भी वो जो वर्क कर रही है वो आगे काम आएगी, तो उसके बारे में भी आज हम बातचीत करेंगे। किसी को भी खरीदने बेचने की सलाह बिल्कुल भी नहीं है, मेरा कोई टेलीग्राम कोई व्हाट्सएप ग्रुप बिल्कुल भी नहीं है। अब मैंने आपके लिए फिर से वही तीन साल पहले जो मैं वर्क किया करता था, अब मैं ऑनलाइन भी उस वर्क को करने सोच रहा हूँ जो है न्यूमरोलॉजी का। और आपकी डीओबी के अनुसार आपकी वो चीज़ें जो हमें आगे की बुलंदियों तक ले जा सकती है, मन की शांति, हर एक चीज़ वो अब हम फिर से करने की सोच रहे हैं। वैसे अब ये मैं ऑनलाइन कर रहा हूँ, पहले ये मैं ऑफलाइन चीज़ों के साथ ही करता था। तो जिनको भी अपनी डीओबी यानी डेट ऑफ बर्थ के बारे में समझना है, जानना है, उनकी रुचि है, रुचि वाला व्यक्ति ही कुछ पा सकता है, तो वो मेरे दूसरे चैनल deep search 6 में आ सकता है। ध्यान रखना सर, ये जो गिरावट हो रही है इसके अंदर एक चीज़ तो कॉमन है, वो कॉमन चीज़ हम सब भूलते जा रहे हैं कि शेयर प्राइस काफ़ी ऊपर थे। भूल गए आप, शेयर प्राइस काफ़ी ऊपर थे। एलएनजी जहां एक साल के अंदर डबल हो सकता है, कई कंपनियां इस तेजी के कारण डबल तिबल चौवल हो सकती है, तो क्या उनके प्राइस अब गिरते हुए आपको दिख रहे हैं? तो क्या वो कंपनियां खराब हो गई हैं? चाहे युद्ध की स्थिति हो, चाहे कोई बीमारी के कारण हो, चाहे मंदी के कारण हो, चाहे एफ आई का यहां से चाइना की तरफ रुख करना हो, चाहे कुछ भी चीजें हों, बाजार के अंदर इफेक्ट डाल रही है। पर सोचने वाली बात यह है कि आज हम मान लो कोई शेयर सौ रुपये का था, वो तीन सौ रुपये से दो सौ रुपये में आ गया, हम वो सौ रुपये की गिरावट देख रहे हैं। पर वही शेयर जब सौ से तीन सौ में गया था तो तब हमने नहीं समझा था कि ये दो गुना तीन गुना है। हम गोवा जा रहे हैं घूमने, घर तो आएंगे अपने। आप कहीं भी टूर में जा रहे हैं, घर तो आओगे अपने, फिर दोबारा घूमने जाओगे। इस दौरान पैसा कमाया जाता है। और यही विधि है कि अगर इस रणनीति को आप नहीं समझ पाए कि समय समय पर अपने प्रॉफिट के विशेषताएं, मैं कोई शेयर की बात नहीं कर रहा हूं, अगर हम नहीं ले पाए तो फिर वर्क हम कर क्या रहे हैं मार्केट में। लॉन्ग का विषय लॉन्ग का है, फिर उसमें तो गिरावट होने का मतलब, उसे देखने का मतलब तो है कि फिर हमने लॉन्ग का विषय रखा ही कहाँ है। अच्छे शेयरों की प्रक्रिया आपको मजबूत करेगी। डिविडेंड के माध्यम से शेयरों को आपको देखना चाहिए। बीच में मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई थी कि सरकार को सार्वजनिक उपकरण से ही इतना डिविडेंड मिलने की चीज़ों के साथ है, तो वहां पर डिविडेंड भी आपको फल देकर जाता है। गिरावट में आपका पोर्टफोलियो नहीं, मेरा भी भैया, सबका लाल लाल है। पर विधि को समझो, वो शेयर गिर रहे हैं जो तीन गुना चार गुना तक भी गए हैं, उसमें बड़े शेयर भी हैं, छोटे शेयर भी हैं, आईपीओ लिस्टिंग वाले शेयर भी हैं, सारे शेयर हैं भैया। एक व्यक्ति ने कहा कि आपकी वीडियो देखना मतलब दिमाग की दही होना। फिर मेरे एक सब्सक्राइबर ने ही कमेंट कर दिया, सर फ्री में आपकी चीज़ें सही हो गई हैं।
देखो सर, मेरी वीडियो देखकर किसी के दिमाग में क्या प्रतिक्रिया जाए, क्या उसका अलग असर जाए, मेरी प्रतिक्रिया वो नहीं है। मेरी प्रतिक्रिया है कि मेरी वीडियो को समझेगा वही जिसकी साइकोलॉजी सीखने की भावना हो, ऊंचाई पर जाने की भावना हो। तो आंकलन करो, जो भी शेयर गिर रहे हैं आपके पोर्टफोलियो में हो या कहीं भी हो, उनका हाई और लो देखो पहले, फिर आपको सारी पिक्चर क्लियर होगी कि जो एफ आईज भाग रहे हैं ये भी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, जो यहाँ के निवेशक हैं ये भी प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, और जो डर के मारे एग्जिट कर रहे हैं, जिन्होंने ऊपर लिया था, जो लॉस बुक कर रहे हैं, वो अपना लॉस बुक कर रहे हैं। क्योंकि एक माहौल ऐसा है यहाँ पर जो आपकी प्रतिक्रिया को अच्छा और आपकी प्रतिक्रिया को बेकार भी कर सकता है, वो है इस गिरावट के अंदर चीज़ों को समझना। और जब तक वो चीज़ें आप नहीं समझ पाए, भैया किस हिसाब का पैसा आपका बाजार में लगा है, पहले आप ये आंकलन करो। हमारा वीडियो बनाने का माध्यम या बड़े-बड़े लोगों का वीडियो बनाने का माध्यम यही है कि आपका वो पैसा बाजार के अंदर लगना चाहिए जिसकी आपको आवश्यकता नहीं हो। बार-बार कहा है बच्चों की फीस का कुछ नहीं लगाना है, एफडी का कुछ नहीं लगाना है, बैंक का कुछ नहीं लगाना है, जो आपकी ज़रूरत है किसी भी चीज़ की वो पैसा बाजार में नहीं लगाना है। हम बढ़ने की वजह से पैसा लगा रहे हैं, पर दूसरा पहलू घटने का भी बाजार के अंदर होता है। ये म्यूचुअल फंड वाली चीज़ें कल मैंने आपको बताया कि 5 करोड़ की संख्या निवेशकों की पार करने की स्थितियों के साथ है, 5 करोड़। अब वही चीज़ म्यूचुअल फंड वाले कुछ लोग, हम जैसे लोग अपने द्वारा करते हैं, जो इक्विटी के माध्यम से शेयरों को लेते हैं। अगर हम भी सिप के अनुसार शेयरों को लें तो हम भी तो म्यूचुअल फंड वाले जैसे हो जाएंगे। पर होता क्या है कि हमारा पैसा एक दो स्टॉक में ही बहुत सारा लग जाता है, पर म्यूचुअल फंड वाले ऐसे नहीं करते। अगर आपकी 500, 1000, 100 या कितने की भी आपकी सिप चल रही हो तो आपके पैसे को सेक्टर वाइज डिवाइड करते हैं। बस फर्क यह है कि उन पैसे आपके किधर किधर जा रहे हैं उस पर आप विशेष ध्यान नहीं देते, क्योंकि आपका माइंड बोलता है, आपका साइकोलॉजी बोलती है मैंने तो म्यूचुअल फंड में पैसा लगाया है, मेरी तो 2000 महीने की किस्त है, मुझे तो इसको देना है, मुझे तो वो रिटर्न देखना है जब ये 5-10 साल बाद हमें क्या रिटर्न दे। तो आपकी मनसा क्या होगी, सिप वाली हो गई। आपका पैसा लग कहाँ रहा है वो म्यूचुअल फंड वाले मैनेज करेंगे, उसको आप नहीं कर सकते। और जब आप करने लग गए तो फिर आपको जीतना है इस गिरावट से, इस ऊंचाई से, और अपनी लालच की भावना से जीतना है। दो विधियों के साथ आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, या तो आप खुद करें जिसके अंदर आपका स्वच्छ पैसा लग रहा हो, जिसकी आपको ज़रूरत ना हो, जो आप डिविडेंड के माध्यम से अपने बच्चों के फ्यूचर के माध्यम से ले रहे हो, वो पैसा ही आपको बाजार के अंदर एक अच्छी रणनीति देकर जाएगा। मैं आपको इतनी सी एक बात बता दूं, नहीं तो लोग, काफ़ी लोग कहेंगे सर दिमाग की दही हो रही है। भैया यहाँ मैं बोल रहा हूँ ना तो मेरे भी तो पोर्टफोलियो नीचे ही होगा, पर इस तीन साल के दौरान प्रॉफिट लिया है तो दुख नहीं है कि अगर आज मेरा ये जो भी लॉस है मेरे प्रॉफिट से कम ही होगा, क्योंकि मैंने समय समय पर अपने प्रॉफिट की मंशा बनाई है। तो लॉन्ग भी आपके हिसाब से है, शॉर्ट भी आपके हिसाब से है, पर करना आपको इक्विटी के माध्यम से और किसी चीज़ों के साथ बिल्कुल भी नहीं जाना जहां पर समय के अनुसार सब कुछ खत्म हो जाता है। पर रखने वाली विधि जब आपकी होल्डिंग में आती है वो आपका पैसा बनाकर ही देगी, पर वहां आपका पैसा फिर कह रहा हूं स्वच्छ तरीके से लगना चाहिए। म्यूचुअल फंड भी सिखा दिया, अपने द्वारा भी सिखा दिया, अब आपको रणनीति देखनी है आगे की क्या होगी। जेपी पावर का रिजल्ट आ रहा है, पहले देख लें कि जेपी पावर जो है आपको पता ही है, जेपी ग्रुप की एक बड़ी कंपनी है जो थर्मल पावर हो गया, जल विद्युत हो गया, कोयला की इसकी खदानें हैं, खनन सीमेंट का कारोबार हो गया। अब ये खनन का जो सीमेंट का कारोबार है ये बेचने की स्थितियों के साथ भी है। जब डालिया भारत से इनकी कोई डीलिंग हो रही थी, बाद में वो विफल की ओर है या आगे उसके अंदर क्या रणनीतियाँ होंगी वो आगे की न्यूज़ हमें नहीं पता है। फिर भी वो कारोबार ये बेचने की स्थितियों के साथ थे और वो पैसे को ये किस तरीके से अपनी चीज़ों के साथ लगाएंगे। दूसरा, इसकी चीज़ें आपको समझनी है कि अगर ये कोयले खनन, कोयले की थर्मल पावर में वर्क करती है तो इस ऐसी कंपनियों को फिर फ्यूचर देखकर आर ई रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ भी बढ़ना पड़ेगा। अभी फ़िलहाल मैं आपको बताऊं, मैंने बीच में भी आपको बताया था, कोयला फ़िलहाल देश के अंदर राजा एक दशक तक बना रहेगा, क्योंकि अभी भी जो विद्युत उत्पादन हमारे देश के अंदर होता है उसके अंदर सत्तर परसेंट से ज़्यादा कोयले की भूमिका है बिजली देने में। तो एक दशक तक रहेगा, पर उसके बाद मैंने आपको क्या कहा था कि एक देश ने अपने लास्ट कोयले से थर्मल पावर की जो उसका एक प्लांट था उसको भी ध्वस्त कर दिया था उसने। बढ़ किसकी तरफ रहे? रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ, प्राकृतिक गैस की तरफ और आपका अलग अलग हाइड्रोजन की तरफ, अलग अलग रिन्यूएबल चीज़ों की तरफ हमारा देश बढ़ रहा है। तो अगर हम जेपी पावर को सिर्फ इसलिए देख रहे हैं कि इसका रिजल्ट अच्छा या बेकार के कारण हमारी होल्डिंग एग्जिट बन रही है, तो फिर हमने फ्यूचर की चीज़ों को आज की विधियों के साथ नहीं देखा है। रिजल्ट तो हर तीन महीने बाद देता रहेगा, पर आपको देखना है कि आगे क्या होने वाला है, आगे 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 क्या होगा, आगे क्या रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जेपी पावर अपने कदमों को बढ़ाएगा। देखो तो दूसरी तरफ तो आपको देखने को एक ये भी चीज मिली थी कि आर पावर भी अपनी रिन्यूएबल एनर्जी के कदमों को ज्यादा बढ़ाने की स्थितियों के साथ भी है। जब उसने भूटान की तरफ अपनी एक स्थिति हमें बताई तो क्या था, रिन्यूएबल नवकरणीय ऊर्जा की तरफ बढ़ने की स्थितियों के साथ था। इसलिए कह रहा हूं कि अगर कोयला आपके दिमाग में आ रहा है तो फिर सोचना ही है कि वही कोयले वाली कंपनियां क्या आगे जाकर रिन्यूएबल एनर्जी पे उतरेगी? जैसे कोल इंडिया रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ उसका ज़्यादा दिमाग है, एनटीपीसी जो थर्मल पावर से अपनी चीज़ों को ज़्यादा बढ़ा रहा है कोयले के साथ साथ, पर उसकी दूसरी सहायक कंपनी आपको पता है एक आईपीओ ला रही है, बड़ा आईपीओ, वो ग्रीन एनर्जी की तरफ है। तो वो आज बदलेंगे भैया, तभी तो पाँच दस साल बाद वो स्थितियां अच्छी होंगी। तो हमें क्या देखना है कि भैया ये तो कोयले के ऊपर वर्क करता है कंपनी, थर्मल पावर इसके साथ लगी पड़ी है, पर आगे उसका फ्यूचर क्या है, तो उस स्थितियों से देखना है कि अब जेपी पावर हमें बताए तो भैया वो रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ कितने आगे की तरफ बढ़ रहा है। पर प्रॉब्लम यह है ऐसी कंपनियों के अंदर न्यूज नहीं आती है ऐसी कंपनियों के अंदर। फिलहाल मैंने आपको चीज़ें समझाई हैं, कुछ लोगों को समझ में नहीं आई होगी, कुछ को आएगी, और कुछ वही कुछ जो हैं बहुत कुछ आगे प्राप्त कर पाएंगे, क्योंकि जो उनकी साइकोलॉजी चीज़ों के साथ बढ़ती जा रही है। मार्केट कैप अगर हम कंपनी के देखें तो भैया कम नहीं है। मार्केट कैप की अगर हम बात करें तो कंपनी के अंदर बारह हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ की मार्केट कैप है, चौबीस रुपये का कंपनी का हाई है, नौ रुपये दस पैसे का कंपनी का लो है। इस वक्त कंपनी का शेयर सत्रह रुपये नब्बे पैसे का चल रहा है। अगर इसके हम हाई से बात करें तो अभी कंपनी का शेयर हाई से करीब छह रुपये दस पैसे के नीचे है, यानी सत्रह रुपये नब्बे पैसे है। और अगर नौ रुपये दस पैसे लो से देखें तो अभी भी कंपनी का शेयर आठ रुपये अस्सी पैसे है। अब यहाँ लोग देख रहे हैं भैया जेपी पावर भी गिर गया, भैया जेपी पावर नौ रुपये दस पैसे से चौबीस रुपये तक के गया था। मैंने अभी बीच में आपको क्या समझाया, हम सिर्फ गिरावट देख रहे हैं, हम लो से नहीं देख रहे वो कितने ऊपर बढ़ गया था, करीब का बढ़ गया था लो से अपनी। तो आज ये छः रुपये करीब का नीचे ऊपर से सत्रह रुपये नब्बे पैसे करीब का है, तो वो गिरावट देख ली, क्योंकि कुछ लोगों ने फिर इसे इक्कीस बाईस में भी लिया है, मुझे लग रहा है। फिर भाई किसी भी शेयर को लेने से पहले उसका लो जरूर देखें, हाई जरूर देखें, उससे आपकी मन को सिर्फ क्या होता है, आप कोई शेयर देख लिया, मान लो कोई शेयर पचास रुपए का था, उसे आपने डेढ़ सौ में आपकी नज़रों में आया, तो आप उसकी सिर्फ सीधा खरीदोगे या पहले उसका हाई और लो देखोगे, भैया पचास में था ये शेयर। वो आपकी प्रतिक्रिया आपको कम इन्वेस्टमेंट करने के लिए जागृत कर देगी, मैं आपको बता दूं। तो चौबीस रुपए का हाई है, फिर उसके बाद फिर बाजार ही गिर रहा है, आप सबको ही पता है। और बाजार के अंदर जो जो शेयर गिर रहे हैं वो सब हाई में थे, और ये सबको पता था जब ये बाजार उस हिसाब से भाग रहा था, है ना। तो ये आपकी अपनी रणनीति है भैया, ये कोई भी आपको टारगेट देकर टिप्स देकर फंसा सकता है, पर वजूदों को समझाने वाली विधियां तो आपको समझ के ही चलनी पड़ेगी, है ना। तो अब इसकी हम देखेंगे सेल्स। सितंबर दो हज़ार तेईस में कंपनी ने एक हज़ार तीन सौ पचास करोड़ रुपए करीब की सेल्स करी थी और उनहत्तर करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट कर दिया था। अब अचंभित बात यह है कि सितंबर के बाद अब ये दो हज़ार चौबीस का सितंबर, एक साल के अंदर कंपनी ने अपनी सेल्स में जो पहले बीच में ग्रोथ करी घटा दी है, सेल्स कम हो गई है कंपनी की, जो सितंबर दो हज़ार चौबीस में कंपनी की सेल्स एक हज़ार दो सौ छब्बीस करोड़ की है।
और एक हज़ार दो छब्बीस करोड़ में कंपनी ने करीब एक सौ तिरासी करोड़ करीब का कंपनी ने प्रॉफिट कर दिया है। अब लोग कहेंगे सर पहले उनहत्तर करोड़ का प्रॉफिट था, अब एक सौ तिरासी करोड़, एक सौ तिरासी करोड़ का प्रॉफिट। देखो सर मैंने आपको एक चीज़ बताया, प्रॉफिट और लॉस देखने से पहले हमें सेल्स देखनी चाहिए, क्योंकि सेल्स जब किसी कंपनी की होती है तभी वो अपने प्रॉफिट और लॉस को कवर कर लेगी। ये आप ध्यान रखना। अगर सेल्स कम हो रही है तो इसका मतलब कंपनी के अंदर वो काम नहीं है, उस विधि से काम नहीं हो रहा है। मेन मकसद सेल्स आपको देखकर चलनी है। पिछले बार इनका जो सितंबर 2023 में जो प्रॉफिट 69 का था उसके अंदर ये चीज़ अच्छी हो सकती थी क्योंकि वहाँ सेल्स ज़्यादा थी और दूसरा वहाँ पर अदर इनकम माइनस में थी। इस बार अदर इनकम इनकी प्लस में भी है, तो वो भी आपको समझ कर चलना है। तो पूरे साल में कंपनी ने अपनी सेल्स को इस सितंबर 2024 में घटाकर दिखा दिया है। इस विधि को आपको समझकर ही चलना पड़ेगा। तो सेल्स कंपनी की घट रही है, प्रॉफिट और लॉस तो कंपनी फिर भी कवर कर लेगी, आप समझकर चलना। दूसरा अगर हम एक चीज़ बात करें तो इसका रिजर्व अगर हम देखें तो कंपनी के पास रिजर्व है पाँच हज़ार एक सौ पैंतालीस करोड़ का रिजर्व है और उधार कंपनी के अंदर चार हज़ार कंपनी के अंदर उधार है। प्रमोटर कंपनी के अंदर 24% है और स्किनर के अनुसार मैं आपको बता रहा हूं कि 24% में से ही लगभग प्रमोटर की जो होल्डिंग प्लेज है, जो गिरवी रखी गई है, वो उनासी पॉइंट परसेंट, स्किनर में देख के जा रहा हूँ, चौबीस परसेंट में से उनासी पॉइंट चौ है ना, चौबीस परसेंट हंड्रेड मान लो, उसके अंदर से थ्री पॉइंट चौबीस होल्डिंग इनकी गिरवी है। तो ये भी आपको समझकर चलना पड़ेगा। एफ आईज अपनी होल्डिंग को बढ़ा सात पॉइंट अठहत्तर परसेंट है, डी आईज अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं अठारह पॉइंट उनतीस परसेंट है और पब्लिक कंपनी के अंदर है करीब उनचास पॉइंट चौरानवे परसेंट है। तो ये इसका खाका है, ये आपको समझकर चलना पड़ेगा। Petronet LNG की बात करें, तरलता प्राकृतिक गैस के बारे में बात करें तो ये एक ऐसी कंपनी है जो ज़्यादा से ज़्यादा आयात करके ही अपने टर्मिनलों से यहाँ पर अपने उपभोक्ताओं को अपना एलएनजी जो है वितरण करती है, आपूर्ति कराती है। तो एलएनजी का आगे जाकर क्या मिशन होने वाला है भैया, मैं आपको बता दूं, आगे जाकर अभी बीच में भी मैंने आपको बताया था कि इस तरीके की एलएनजी की ज़रूरत अधिकतर बढ़ने वाली है, क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जैसे हम बढ़ते जाएंगे वहाँ पर ऐसी ऐसी चीज़ों की आवश्यकता ज़्यादा से ज़्यादा होती जाएगी। पचास परसेंट इसके प्रमोटर है। प्रमोटर में अगर आप देखो तो आपको देखने को मिलेगा आईओसी, बीपीसीएल, ओएनजीसी और गेल, ये जो चार देश की बड़ी कंपनियां हैं, सार्वजनिक कंपनियां हैं, इन्होंने इसके अंदर 50% की हिस्सेदारी ले रखी है। सबकी हिस्सेदारी जो है साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट है। तो पचास परसेंट तो इसके अंदर प्रमोटर ही है। क्वार्टर टू आ गया, क्वार्टर टू में हमें ये देखने को मिलता है। देखो एक चीज़ मैं आपको बताऊं, जब भी तापमान के कारण बिजली की चीज़ों में कुछ फ़र्क पड़ेगा या तरलता प्राकृतिक गैस की आप आवश्यकताओं में कमी पड़ेगी, तो फिर वो भी चीज़ें ऐसी ऐसी कंपनी को देखनी पड़ेगी। भैया मांग कम हो गई तो सेल्स कम हो जाएगी, और सेल्स कम हो जाएगी तो उसके प्रॉफिट और, और उसके सेल्स में आपको देखने को मिलेगा। तो ये चलता जाएगा ना, मांग के द्वारा हर चीज़ होती है। अगर इसकी हम सितंबर 2023 की सेल्स देखें तो 12,532 करोड़ की सेल्स कर दी थी, 818 करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट कर दिया था। अब कंपनी ने अपनी सेल्स को सितंबर 2024 में बढ़ाकर 13,022 करोड़ की सेल्स कर दी और कंपनी ने अपना प्रॉफिट जो किया था 848 करोड़ का कर दिया। तो प्रॉफिट और सेल्स कंपनी की साल दर साल बढ़ी है, पॉजिटिव संकेत है। देखो सर, एक मैं आपको चीज़ बताऊँ, अभी मैंने आपको क्या कहा था कि Petronet LNG का शेयर भी आपको दो गुना होते हुए देखने को मिला है, तो हाँ भैया मिला है। अगर इसका लो देखें तो करीब कंपनी का एक सौ बानवे रुपये का, हाई अगर हम देखें तो कंपनी का तीन सौ पिचासी रुपये करीब का हाई, एक सौ बानवे का लो और तीन सौ पिचासी रुपये का हाई था, तो एक सौ बानवे से दो गुना हो गई थी कंपनी। अब ये गिर रही है तो गिर गिर के कंपनी हो गई तीन सौ अड़तीस रुपये का इसका शेयर है। अब लोग एक सौ बानवे को भूल जाएंगे, लोग देखेंगे भैया तीन सौ पिचासी से नीचे गिर के तीन सौ अड़तीस आ गया। भैया प्रॉफिट बुकिंग आती है, मैं आपको कैसे समझाऊं, अच्छा शेयर हो चाहे बेकार शेयर हो, प्रॉफिट बुकिंग आती है। दो गुने शेयर हो चुके थे। मैं आपको शुरुआत में वही आपकी मानसिकता की चीज़ों को बता रहा हूं कि हमारी जो मानसिकता है सिर्फ यही सोच रहे हैं कि शेयर गिर रहा है, ये क्यों नहीं सोच रही कि शेयर कितना भी ऊपर चला जा चु-, जा चुके थे। तो क्वार्टर टू कंपनी ने बहुत बेस्ट दे दिया। सर ओला के साथ क्या प्रॉब्लम है? ओला के साथ प्रॉब्लम ये है कि नाम तो काफ़ी बड़ा इसका छा ही गया था, क्योंकि जब इसने अगस्त 2024 में कंपनी अपनी लिस्टिंग हुई, छिहत्तर रुपये के हिसाब से ये कंपनी लिस्ट हुई है। देखते ही देखते शेयर दो गुना हो गया और दो गुना होने के साथ साथ सबकी नज़र इसके ऊपर पड़ी। मकसद क्या है ओला की जो हम निगेटिव चीज़ का जो हम आज हम वो समझेंगे, उस हिसाब से ही आपको आगे की रणनीतियाँ समझनी पड़ेगी। देखो सर, कोई भी चीज़ों के अनुसार मैं ये नहीं कह रहा हूँ उसे खरीदना और बेचना है, वही चीज़ बता रहा हूँ जो न्यूज़ के अंदर आई है, वही चीज़ हमें परखनी है। ओला की सबसे बड़ी मुसीबत क्या थी? ओला की सबसे बड़ी मुसीबत थी शिकायत। और वो शिकायत कौन कर रहा था? शिकायत कर रहा था वो कस्टमर जिसने ओला का प्रोडक्ट खरीदा था, दो टू व्हीलर। अब उस खरीद कर उसे कुछ प्रॉब्लम आई, उसने सर्विस सेंटर गया, वहां पर उसकी समाधान हो गया, फिर घर आया, फिर वही प्रॉब्लम आ गई, फिर वो दोबारा गया, फिर सही हो गया, फिर वो प्रॉब्लम आ गई, उसके बाद उसके चक्कर लगते गए। इस तरीके से कई कस्टमर इस तरीके से थे जो परेशान हो गए और ये न्यूज में भी आता गया और कहीं ना कहीं ये आपको उस दौरा भी देखने को मिला कि ओला का नाम ये वो सब कुछ हो गया। देखो सर, मैं आपको बताऊं कि गुडविल यानी कि साख जितनी मजबूत होगी वो आपकी सेल्स को उतना इंप्रूव करेगी। हमारी साख गुडविल जितनी अच्छी होगी उतना हमारा प्रोग्रेस होगा। तो यही चलती है सेल्स में। अगर सेल्स जिसकी अच्छी होगी उसकी गुडविल बनी रहेगी। बाटा का प्रोडक्ट, टाटा का प्रोडक्ट होता है ना, टाटा का, अब टाटा का प्रोडक्ट जैसे नमक तो कोई और भी बना रहा है, पर टाटा का नमक बाटा की चप्पल भाई और भी कंपनियां बना रही हैं, नाम, गुडविल, बहुत समय लगता है इसे बनाने में। और ओला के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हो गई, लिस्टिंग तो अच्छी हो गई, गेन भी अच्छा हो गया, पर निरंतर तीन महीने से जो इसके अंदर न्यूज आती गई, शिकायत बढ़ती गई बढ़ती गई, वो इसका एक मुख्य कारण इस कंपनी के ऊपर बेकार पड़ता गया। भैया पीएलआई स्कीम की चीज़ों के साथ अच्छा उतरना हो या अपनी रणनीति को और बाइक की तरफ लाना हो या अपने और मॉडल को अच्छा करके प्रस्तुत करना हो, उस चीज़ में कंपनी लगी है। दूसरा, अपनी बैटरी की चीज़ों के साथ चीज़ें बताना हो, वहाँ भी पॉजिटिव संकेत इसके अंदर गए हैं। पर मुख्य कारण है कि कस्टमर का सेटिस्फाई होना वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और वो ओला के साथ नहीं हो रहा था, या आप सबको पता है। अब ये मसला इतना ज़्यादा बढ़ता गया कि ये चीज़ें अब सीसीपीए यानी कि केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण के पास भी शिकायतें जमा होने लग गई जो कस्टमरों ने करवाई थी। वो एक मुख्य कारण इसको और हाईलाइट कर गया कि कहीं ना कहीं ओला अपनी रणनीतियों के साथ अपनी सर्विस सेंटर के द्वारा संतुष्ट नहीं कर पा रहा है कस्टमरों को, ये देखने को मिला। अब यही चीज़ आपको सीसीपीए के द्वारा एक नोटिस के द्वारा देखने को ओला के पास गई और उनसे कारण बताओ नोटिस जारी कर जारी कर दिया गया, जहां पर ओला ने एक समाधान चीजों के साथ हमें बताया। और बीती दिनों की एक न्यूज में आपको बताऊं, जब सीसीपीए ने इनको नोटिस दिया तो वहां पर ओला ने एक बहुत ही पॉजिटिव संकेत वाला स्टेटमेंट दिया और उन्होंने ये कहा कि जो भी उनको सीसीपीए से प्राप्त शिकायत हुई है, जो करीब लगभग दस हजार छह सौ चौवालीस शिकायतें थी, दस हजार छह सौ चौवालीस शिकायतें। अब ओला ने यह कहा है कि उनके द्वारा प्राप्त शिकायत में से करीब 99.1% शिकायतों का समाधान ओला के द्वारा कर दिया गया। ये एक पॉजिटिव संकेत था क्योंकि ये वो शिकायतों को इसने पूरा किया है जो सीसीपीए के नोटिस के द्वारा बताई गई थी, तो ये एक पॉजिटिव संकेत आ गया। फिर भी अब इसकी आगे की रणनीति हमें क्यों देखनी है, ये सारी चीजें हमें पता लग गई कि शिकायतों के कारण ये चीजें, ये वो सब कुछ चीजें होती गई। क्यों इसका हमें क्वार्टर टू अब देखना है, क्योंकि इस तीन महीने के द्वारा क्या इसकी वो सेल्स में इफेक्ट पड़ेगा जो न्यूज में, जो यूट्यूब में, जो कस्टमरों ने अपने आसपास के लोगों को कहा होगा भैया ये देखो ये ये चीज़ें मेरे साथ हो रही, क्या वो अब भी इसकी सेल्स बढ़ेगी? तो वो हमें क्वार्टर टू में देखने को मिला। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहा हूँ, चीज़ों को समझना, मैं काम समझा रहा हूँ। तो क्वार्टर टू में अब इसका हमें रिजल्ट देखना है, क्या इसने अपनी वो सेल्स को निरंतर बढ़ाया है जो इससे पहले तीन क्वार्टर में बढ़ती हुई देखने को मिली है।
तो इसकी बात करें जून 2023 की तो कंपनी की सेल्स थी एक हज़ार दो सौ तिरालीस करोड़। उसके बाद कंपनी ने अपनी सेल्स को बढ़ाकर किया था एक हज़ार पाँच सौ अट्ठानवे करोड़। उसके बाद जून 2024 में कंपनी ने अपनी सेल्स को फिर बढ़ाया और एक हज़ार छह सौ चौवालीस करोड़ की गई, यानी कि तीन क्वार्टर जो इसके हमें स्क्रीनर में दिख रहे हैं वहां सेल्स ऐसी ऐसी है। पर ये जो प्रॉब्लम वाली बात, जो शिकायत वाली बात है भैया, वो अभी की है, इन दो तीन महीनों की है। तो क्या होगा अब देखना यह है कि इसकी कितनी गाड़ियां बिकी और उसकी क्या चीज़ें हमें इसके क्वार्टर टू में देखने को मिलेगी। बहुत इंपॉर्टेंट, आपको इसका क्वार्टर टू जरूर देखना है। वैसे मैं आपको एक चीज़ बता दूं, वर्क कंपनी बेस्ट है, कंपनी का माइलेज जो भी कंपनी बताती है बेस्ट है, कंपनी की चीज़ें मजबूती की तरफ हैं। किसी भी इलेक्ट्रिक कंपनी जो होती है उनके प्रोडक्ट में चाहे वो कोई सी भी कंपनी हो, कुछ ना कुछ तो फॉल्ट आता ही होगा। बस ये है कि कुछ चीज़ें ज़्यादा बढ़ जाती हैं, उसकी कंट्रोल करने की दिशा तो ओला ने 99.1% जो उसे शिकायतें मिली थी उसको उसने समाधान किया है। और इससे पहले भी ओला ने यह भी कहा था कि वो अपने सर्विस सेंटर की तरफ ज़्यादा ध्यान देगा और इसको सही करने की दिशा के साथ और ज़्यादा इस तरीके से सर्विस सेंटर खोलने की या और ज़्यादा जोड़ने की स्थितियों के साथ भी आएगा, ये भी ओला बताकर गया है। तो क्वार्टर टू इसका बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो सर, कंपनी का जो लो था छिहत्तर रुपये था, कंपनी का हाई था जो एक सौ अट्ठानवे रुपये का था, इस वक्त कंपनी का शेयर सतहत्तर रुपये तीस पैसे करीब का चल रहा है। तो लगभग लगभग अपने लिस्टिंग के पास आ गया भैया, एक डेढ़ रुपये ही नीचे है अपनी लिस्टिंग से, ये आप समझ कर चलना। रिजर्व कंपनी का अगर हम देखें तो वो भी माइनस में है, दो हज़ार नौ सौ नौ करोड़ का रिजर्व माइनस में है और उधार कंपनी के ऊपर पाँच हज़ार छः सौ चौरासी करोड़ रुपए। देखो सर, इसकी स्थितियाँ उस, उसी तरीके से हो रही जो जोमैटो के साथ हुई थी, पहले ऊपर फिर नीचे की तरफ गया था, फिर अब जोमैटो कहाँ पर है। काम में सुधार होगा आगे जाकर इलेक्ट्रिक वाहनों की और सरकार ध्यान दे रही है या इसका प्रचलन ज़्यादा हो रहा है या नहीं हो रहा है, या आप खुद एनालाइज भी कर सकते हो, तो ये भी आपको समझ कर चलना पड़ेगा। मोटर की बात अगर हम करेंगे तो छत्तीस पॉइंट अठहत्तर परसेंट प्रमोटर हैं। एफ आई की अगर हम बात करें तो चार पॉइंट अट्ठारह परसेंट है। डी आई की अगर हम बात करें पाँच पॉइंट सोलह परसेंट है और इसके अंदर अगर अदर की बात करें तो पाँच पॉइंट अड़तालीस परसेंट है। और पब्लिक अगर आप देखें तो अड़तालीस पॉइंट पब्लिक लोगों को लग रही है काफ़ी ज़्यादा, पर पब्लिक के अंदर ही बड़े-बड़े निवेशकों ने जिनकी होल्डिंग एक परसेंट से ज़्यादा है उन्होंने बना रखी है। अब इस 48 में ही अगर आप देखें तो 17 परसेंट भी एक सत्रह परसेंट करीब की भी एक ही हिस्सेदारी इसके अंदर है, दो परसेंट से ज़्यादा की भी हिस्सेदारी कई लोगों की इसके अंदर है, एक परसेंट की हिस्सेदारी भी कहीं इसके अंदर है, आपको चार पॉइंट नब्बे परसेंट की हिस्सेदारी भी इसके अंदर है। इनकी 48 में काफ़ी जो होल्डिंग है बड़े-बड़े आपको देखने को मिलेगा, निवेशकों की भी है, और एक की तो सत्रह पॉइंट तिरासी परसेंट। तो वो चीज़ अगर इसमें से घटाएंगे तो पब्लिक एक्चुअल निकल जाएगी, जो आप और हम जैसे हैं, जो छोटे लेवल के हम हैं। बड़े लेवल की तो वही फिर वो तो शो होनी शुरू हो जाती है। तो ये वो एक साम्राज्य था जहां ओला निगेटिव है, वो मैंने आपको समझा दिया है। Petronet LNG जो वर्क करता है, क्या उसकी ज़रूरत देश को आगे भी है? जेपी पावर अगर थर्मल पावर की विशेषताओं के साथ आगे बढ़ेगा तो क्या वो रिन्यूएबल एनर्जी की स्थिति को अपने साथ जोड़ेगा? सवाल ये भी है। और अगर हम म्यूचुअल फंड का सहारा लेते हैं तो वहाँ पाँच करोड़ संख्या म्यूचुअल फंड में जुड़ना वो इस बात का भी सबूत है कि कुछ लोग अपना दिमाग खुद नहीं लगाते, वो काम अपना अलग करते हैं, बस इन्वेस्टमेंट वो सिप के द्वारा म्यूचुअल फंड में करते हैं। और म्यूचुअल फंड उनके पैसे को एक ही शेयर पे नहीं लगाता, अलग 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 शेयर में लगाता है, क्योंकि यार रिस्क है भैया, कोई भी कंपनी कभी भी कुछ भी प्रॉब्लम में आ सकती है। ये म्यूचुअल फंड को भी पता है, ये आपको भी पता है और मुझे भी पता है। और फिर से एनालाइज कीजिए, जो भी शेयर आपके पास है उसका लो और हाई देखिए, और फिर आपको पता लगेगा कि जो शेयर गिर रहे हैं, जो लोग तबाही की बात कर रहे हैं, क्या वो शेयर दो गुना तीन गुना थे या वो आधे ही थे फिर और आधे हो गए हैं। तो ये भी एक समझने वाली विषय है। किसी चीज़ के भी ऊपर वीडियो बनाई है, साइकोलॉजी के ऊपर वीडियो बन रही है, न्यूज़ के ऊपर वीडियो बन रही है, कंपनी के काम के ऊपर बढ़ रही है, किसी भी शेयर के ऊपर खरीदने बेचने की सलाह नहीं है मेरे द्वारा। मैं आपको इतनी सी एक चीज़ बता दूं, आपको सत्यता की ओर चलना है, अपनी एनालाइज की ओर चलना है। मेरा चैनल अगर आपको अच्छा लगे तो अपनी एक अच्छी शब्द कमेंट में ज़रूर लिखना है। तो सर चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए और अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।